ओके, चलो तो आज का टॉपिक है हमारा आर एच typing हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहली बात, ठीक है, आर एच typing जो है, ठीक है, ये एक्चुअली, ये एक्चुअली जैसा आपने एबीओ ब्लड ग्रुप सिस्टम आपको मैंने पढ़ाया था, जैसा वहां पे एंटीजन एंटीबॉडी पाई जाती थी, उसी तरह एक और टाइप का है R H positive and R H negative, ये भी एक एंटीजन है, ठीक है, आर एच एंटीजन। सो एग्जाम में क्वेश्चन आता है आर एच जो ये नाम है ये कैसे पड़ा, ठीक है। एक्चुअली आर एच एंटीजन का जो डिस्कवरी हुई थी, डिस्कवरी हुई थी एक मंकी से हुई थी, ठीक है। उस मंकी का नाम था रीसस, रीसस मंकी, और उसी से इसका नाम पड़ गया, उसी से इसका नाम पड़ गया, बोलो क्या, R H antigen, R H antigen. Okay, now देखो एंटीजन और एंटीबॉडी की कहानी आपको मैंने बता रखी है। यस, एंटीजन और एंटीबॉडी की कहानी आपको मैंने बता रखी है। क्या बता रखी है भाई साहब, जरा रिपीट करते हैं एक बार। यस, दो टर्म हमने पढ़ रखा है, एक टर्म हमने पढ़ा है एंटीजन एंड दूसरा टर्म हमने पढ़ रखा है एंटीबॉडी। ओके, now antigen क्या चीज होता है, फिर से एक बार रिपीट कर दे रहा हूं। एंटीजन, जेन का मतलब है हमारा यहां पे क्या, जनरेशन, और ये एंटी जो है ये इंडिकेट करता है एंटीबॉडी। मतलब, मतलब these are the chemicals, these are the chemicals, these are the chemicals और virus, it may be virus, it may be bacteria, it may be tumour cell, it may be foreign cells, ठीक है, ये कुछ भी हो सकता है। ऐसा कोई भी चीज जो आपके बॉडी के अंदर जाए और जनरेशन करवाए किसका, एंटीबॉडी का, उस केमिकल को हम लोग बोल देते हैं antigen. Is it clear? Antigen क्या होगा? These are the chemical substance which will lead to the generation of what? Antibody. Now अब देखो, ये मान लो आप हो, अब आपके अंदर, आपके बॉडी के अंदर आपने गोलगप्पे खाए, ठीक है, ये गोलगप्पा क्या हुआ, इसके साथ साथ आपके बॉडी के अंदर क्या पहुंच गया, वायरस। वायरस का तो सर नाम मत लीजिए, कोविड का टाइम है, ठीक है, अब तो वायरस सभी समझ गए होंगे, ठीक है, तो गोलगप्पे भी नसीब नहीं हो रहे हैं वायरस की वजह से। तो ये मान लो आपके बॉडी में आ गया क्या, एक chemical substance, that is virus. Okay, now ये वायरस, ये वायरस को देखते ही, देखते ही हमारा जो बॉडी में लिम्फोसाइट्स होगा, हमारे बॉडी में जो लिम्फोसाइट्स होगा वो डिटेक्ट करेगा और इसके अगेंस्ट एक गन तैयार करेगा हमारे बॉडी में, जिसको हम लोग बोलते हैं एंटीबॉडी, जिसको हम लोग बोलते हैं क्या, एंटीबॉडी। ना ये एंटीबॉडी जो होगा यहाँ पे आएगा और इसको जो होगा इस वायरस को डिस्ट्रॉय करेगा। ये एक्चुअली हमारा है बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म। ये एक्चुअली है हमारा क्या, बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म। एंटीजन एंटीबॉडी सबको क्लियर है? Good morning everyone. Antigen antibody सबको क्लियर है? एंटीजन क्या करता है भाई? ये एक केमिकल सब्सटेंस है सर जी, ये क्या करता है, एंटीबॉडी के पास जाता है, सॉरी बॉडी के पास जाता है, बॉडी में लिम्फोसाइट्स रहता है, लिम्फोसाइट देखता है अरे वाह वायरस, that means antigen, तुरंत जाता है, ये एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करवाता है, रुको अभी मैं तुम्हें बताता हूँ, और ये एंटीबॉडी जाता है, क्या करता है, डिस्ट्रॉय करता है, ठीक है। इसको आप आतंकवादी भी बोल सकते हो, virus are the terrorist for the body. जैसे ही बॉडी में जाता है, बॉडी में हमारा क्या है, इंटेलिजेंस सिस्टम, ठीक है, जैसे कंट्री में हमारे होता है, तुरंत जनरेट करता है क्या उसके लिए एक टास्क फोर्स। वो टास्क फोर्स कौन है, एंटीबॉडी है, वो एंटीबॉडी उस टेररिस्ट को जाके डिस्ट्रॉय कर देता है, ठीक है। ये कंसेप्ट अगर क्लियर है तो आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी कोई बड़ी बात नहीं है, दो मिनट का खेल है, सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी दो मिनट का खेल है, सब समझ में आ जाएगा। ये कंसेप्ट सबको क्लियर होना चाहिए। अगर ये कंसेप्ट क्लियर नहीं है तो किसी को कुछ नहीं समझ में आने वाला। Is it clear? Okay, चलो आगे बढ़ते हैं। सुनो मेरी बात सर, सुन तो रहे हैं और कैसे सुने। चलो, कुछ लोग ये सब मैसेज कर रहे हैं ग्रुप में। हाँ, तो हम लोग पढ़ रहे थे क्या, R H antigen. R H antigen जो है ये भी कहां प्रेजेंट रहता है, आरबीसी के सरफेस पे, present on, present on surface of, surface of RBC. इसको हम लोग डी एंटीजन बोलते हैं, डी एंटीजन भी बोलते हैं, डी एंटीजन, या इसको हम लोग रीसस एंटीजन भी बोलते हैं, रीसस एंटीजन, ठीक है। आप देखो कि जो आपको मैंने नोट्स दे रखा है उसमें क्यू क्यू लिखा रहता है। क्यू क्यू मतलब कहने का मतलब है जब आप एमसीक्यू लगाओगे इस लाइन से आपको एक क्वेश्चन जरूर मिल जाएगा, इस लाइन से क्वेश्चन, ठीक है। देखो बायोलॉजी क्या है, आपने क्वेश्चन बहुत ज्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन लगा लेना है, सफिशियंट है। और बायोलॉजी को बार बार रिवाइज करना है, मैक्सिमम क्वेश्चन आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री में लगाना है। ओके, सो हम पहले ही आपको बता दे रहे हैं ये जो लाइन मैंने लिखी है किसी न किसी एमसीक्यू का आंसर है, ठीक है। तो present on the surface of RBC, इसको डी एंटीजन या हम लोग रीसस एंटीजन भी बोलते हैं, जिसके अंदर, जिसके अंदर प्रेजेंट होगा, अगर ये प्रेजेंट है तो उसको हम लोग बोलेंगे आर एच पॉजिटिव, ठीक है। अगर एब्सेंट होगा तो उसको हम लोग बोलेंगे क्या, आर एच निगेटिव। भैया नहीं है तो निगेटिव ही बोलेंगे ना, ठीक है। इस तरह से जो एबीओ ब्लड ग्रुप हमारा है, एबीओ ब्लड ग्रुप हमारा है, तो क्या होगा, A positive A negative, B positive B negative, O positive O negative, A B positive A B negative. समझ में आया? अभी तो सिर्फ चार था, लेकिन आर एच के डिस्कवरी के बाद क्या हो गया, yes positive negative, that means आठ में कन्वर्ट हो गया ना। ये आर एच पॉजिटिव जो है, आर एच पॉजिटिव जो है, ठीक है, ये about 80% ऑफ the individual, ठीक है, 80% केसेस क्या होता है, आर एच पॉजिटिव होता है, R H positive, because, because it is controlled by, this is controlled by a dominant gene, this is controlled by a dominant gene. ये डोमिनेंट जीन का क्या लोचा है ये हम आपको बताएँगे जेनेटिक्स में, ओके। डोमिनेंट जीन का क्या प्रॉब्लम है वो हम आपको बताएँगे जेनेटिक्स में, अभी हमको पढ़ना ही है। तो आपने इतना पढ़ लिया कि आरबीसी के सरफेस भैया होता है, इसका रीसस नाम या डी एंटीजन बोलते हैं, और ये 80% केस में प्रेजेंट रहता है और 20% केस में एब्सेंट रहता है। जहाँ एब्सेंट होगा उसको निगेटिव बोलेंगे, जहाँ प्रेजेंट रहेगा पॉजिटिव बोलेंगे। अब एक्चुअल गेम शुरू होगा। अब देखो ये गेम है क्या, देखो एक हस्बैंड है और एक वाइफ है, ठीक है, एक हस्बैंड है और एक वाइफ, चलो ठीक है, इससे ज्यादा और अच्छा नहीं बेटर, बेटर बना सकता मैं, ठीक है। नाउ इन्होंने प्लान किया, ठीक है, इनका एक चाइल्ड होगा, इनका क्या होगा भैया, एक चाइल्ड होगा। लेकिन प्रॉब्लम ये था जो हस्बैंड था वो आर एच पॉजिटिव है, आर एच पॉजिटिव है, और जो वाइफ है वो आर एच निगेटिव है। हम पढ़ क्या रहे हैं अब, इनकॉम्पेटिबिलिटी पढ़ रहे हैं। एनसीईआरटी में एक टॉपिक है इनकॉम्पेटिबिलिटी, ठीक है, आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी। तो आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी कहां पे होगा, सिर्फ और सिर्फ इसी कंडीशन में होगा जब भैया हस्बैंड जो होगा आर एच पॉजिटिव होगा और वाइफ जो होगी वो आर एच निगेटिव होगी। इन दोनों के केस में ही आर एच इनकॉम्पेटिबिलिटी है। अगर हस्बैंड आर एच पॉजिटिव है, है, फीमेल भी आर एच पॉजिटिव है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई झमेला नहीं है, ठीक है। अगर ये आर एच निगेटिव है, ये आर एच पॉजिटिव है, कोई झमेला नहीं, कोई इनकॉम्पेटिबिलिटी नहीं। इनकॉम्पेटिबिलिटी तभी है जब ये आर एच पॉजिटिव है और ये आर एच निगेटिव है। ऐसा क्यों, ठीक है, तुम्हारा रीजन होगा ऐसा क्यों, अभी आपको समझ में आ जाएगा। देखो जब ये चाइल्ड प्रोड्यूस होगा, ठीक है, तो देखो ये क्या है भाई साहब, आपको अभी पता है डोमिनेंट जीन है ना, डोमिनेंट जीन है, इसके पास क्या है, रिसेसिव है, that means इसके पास क्या होगा, स्मॉल जीन होगा। That means इनका बच्चा जो होने वाला है, इनका बच्चा जो होने वाला है, चाइल्ड जो होगा वो कैसा होगा, आर एच पॉजिटिव। फर्स्ट चाइल्ड, पहला बच्चा इनका भैया कैसा हुआ, आर एच पॉजिटिव होना ही था। इनका जो पहला बच्चा हुआ कैसा हुआ, आर एच पॉजिटिव। ना ये बच्चा का डेवलपमेंट कहां होता है, यस, मदर के यूट्रस में। अब देखो मदर के यूट्रस में यहां पे इस तरह से एक स्ट्रक्चर होता है जिसको आप बोलते हो प्लासेंटा, और प्लासेंटा से बेबी जो होगा कनेक्टेड होगा, ठीक है। ये चीज क्या है आपका, प्लासेंटा। ओके, पहला बच्चा आर एच पॉजिटिव है, प्लासेंटा से कनेक्टेड है, मदर से न्यूट्रिशन ले रहा है, ठीक है। नौ महीने तक कोई प्रॉब्लम नहीं, नौ महीने तक कोई प्रॉब्लम नहीं। नाउ अब आएगा टाइम ऑफ डिलीवरी, इस भाई साहब का बाहर आने का समय आ गया, ठीक है। At the time of delivery, at the time of delivery क्या होगा, ये यहां से सेपरेट होगा, ये यहां से सेपरेट होगा। अच्छा, बच्चा क्या है, आर एच पॉजिटिव, बच्चा क्या है, R H positive, that means इसके पास क्या है, एंटीजन। यस, इसके पास क्या है, आर एच एंटीजन। यहां तक सबको क्लियर है जी, यहां तक सबको क्लियर है? प्लीज यहां तक बता दो, क्योंकि आगे थोड़ा सा कॉम्प्लेक्सिटी आपका चालू होगा। यहां तक एकदम सबको एग्जैक्ट क्लियर है? ओके चलो देखो, तो हस्बैंड वाइफ, ये आर एच पॉजिटिव, ये आर एच निगेटिव, बच्चा आर एच पॉजिटिव, इसके पास एंटीजन है। Now at the time of delivery, at the time of delivery जब प्लासेंटा अलग होता है, ठीक है, आपने देखा होगा मूवीज में, कहीं ना कहीं आपने जरूर देखा होगा वीडियोस में, क्या होता है, मदर को ब्लीडिंग होता है, क्योंकि प्लासेंटा जो है सेपरेट होता है। नाउ ये जब at the time of delivery होगा, जब डिलीवरी होगा, जब प्लासेंटा सेपरेट होगा, तो कुछ ब्लड, कुछ ब्लड जो है यहां से मदर के अंदर चल जाएगा, ठीक है। अब देखो मदर के अंदर क्या हो रहा है वो हम बताते हैं आपको। अब मदर के केस में क्या हो रहा है, फर्स्ट प्रेगनेंसी में ये मदर है, सर पहले तो ब्लू से बनाया था तो अभी रेड से बना दिया तो क्या प्रॉब्लम है।
तो क्या होगा, मदर के अंदर क्या आ गया भैया, एक आरबीसी आ गया जिसके अंदर क्या है, डी एंटीजन है। ओहो, क्या आ गया, आरएच पॉजिटिव, ठीक है। लेकिन मदर क्या है भाई, RH negative. That means mother के अंदर क्या आ गया, टेररिस्ट फॉरेन सब्सटेंस आ गया। यस, ये क्या है, एंटीजन है ना भाई। मदर के अंदर पहले एंटीजन तो नहीं था, लेकिन अभी क्या आ गया, एंटीजन आ गया। That means ये क्या है, मदर के बॉडी के लिए टेररिस्ट। तो मदर के बॉडी का इंटेलिजेंस सिस्टम क्या होगा, एक्टिवेट होगा। जब एक्टिवेट होगा तो कहां इंफॉर्मेशन जाएगा, लिम्फोसाइट्स के पास। लिम्फोसाइट्स क्या प्रोड्यूस करेगा, एंटीबॉडी। ये देखो गन प्रोड्यूस हो गया, मदर के अंदर क्या हो गया, गन्स रेडी है। Now this antibody will destroy, ये जो अंदर में आरबीसी आई क्या हो गया, डिस्ट्रॉय कर दिया। लेकिन ये जो एंटीबॉडी है, ये जो एंटीबॉडी है वो क्या कर गया, परसिस्ट। ये जो है एंटीबॉडी उसके बॉडी के अंदर है। इंटेलिजेंस सिस्टम को पता भैया इस तरह का आतंकवादी आया था पाकिस्तान से, ठीक है। तो क्या हो गया, तो इसके पास इंफॉर्मेशन है। तो आपने देखा बेबी, तो आप बोलोगे सर बेबी तो डिलीवर हो गया, कोई प्रॉब्लम तो हुआ नहीं। तो भैया सुन लो मेरी बात, first pregnancy is safe, first pregnancy is safe, ठीक है। नाउ अब अगेन यहां पे हस्बैंड का रोल आएगा। अब हस्बैंड दोबारा आ गया, ठीक है। नाउ फिर से प्लानिंग करने लगा सेकेंड चाइल्ड के लिए। अब देखो जब सेकेंड चाइल्ड आएगा, अगेन सेकेंड चाइल्ड क्या होगा, R H positive. Second child क्या होगा, R H positive. Now, now अब जरा आगे देखो, प्रेगनेंसी वाली कंडीशन बनाते हैं मदर की। लो अगेन ब्लू से बना दिया जो आपका डिमांड था। ये यहां पे प्लासेंटा और ये आपका बेबी, ठीक है। नाउ सो इसके अंदर गन्स ऑलरेडी थे, आपको ध्यान में है, गन्स ऑलरेडी थे। नाउ इस गन्स का प्रॉब्लम ये है, this gun, ये जो आपका गन का प्रॉब्लम ये है, this gun can, this gun can cross placenta. Placenta cross करके चल जाएगा किसके पास, बच्चे के पास। बच्चे का आरबीसी कैसा है, आरएच पॉजिटिव। That means इसके पास टेररिस्ट है और ये गन जो है इस प्लासेंटा से क्रॉस कर सकता है। That means यहां पे क्या हो जाएगा, आरबीसी का डिस्ट्रक्शन। जब बच्चे का डेवलपमेंट हो रहा था तभी उसके हेमोग्लोबिन का, उसके आरबीसी का डिस्ट्रक्शन होना चालू हो गया। यहां तक समझ में आया? देखो एक बार मैं फिर से सारी पॉइंट समझाता हूं यहां से, ठीक है। तो मदर के पास क्या हो गया है, गन सिस्टम रेडी हो गया, एंटीबॉडी बन चुका है, मदर के अंदर एंटीबॉडीज बन चुका है। नाउ ये भाई साहब आए, दूसरी प्रेगनेंसी प्लान कर दी, दूसरी प्रेगनेंसी हुई, बच्चा कैसा हुआ, आरएच पॉजिटिव अगेन। लेकिन इसकी खास बात है ये एंटीबॉडी क्रॉस कर सकता है बाय मींस ऑफ प्लासेंटा। ये प्लासेंटा से क्रॉस किया और बॉर्डर क्रॉस करके सर्जिकल स्ट्राइक कर दी बच्चे के अंदर, और बच्चा बीमार, डेड भी हो सकता है, डेथ भी हो सकता है। इसी को हम लोग बोलते हैं erythroblastosis fetalis. Is it clear? नहीं समझ में आया तो मैं दोबारा समझाऊंगा, ठीक है। अनीमिया जॉन्डिस समझा रहा हूं, यहां तक समझ में आया कि नहीं प्लीज बताओ। यहां तक समझ में आया कि दोबारा रिपीट करूं? एवरीवन, क्या दोबारा रिपीट करने की जरूरत है? शर्माने की जरूरत नहीं है क्या? दोबारा अगर रिपीट करना है प्लीज रिपीट लिखो, जिसको भी अगर दोबारा रिपीट चाहिए तो रिपीट लिखो। ओके, that mean सबको समझ में आ गया है, ठीक है। चलो, जब यहां तक सबको समझ में आ गया है, जब यहां तक सबको समझ में आ गया है, अब देखो होगा क्या। ये बच्चे के अंदर जो आरबीसी है, ये लो आरबीसी, आरबीसी को एंटीबॉडी आके पकड़ लेगा और इसको डिस्ट्रॉय करेगा। ये जो पकड़ रहा है एंटीबॉडी, इसको हम लोग बोलते हैं एग्लूटिनेशन। एग्लूटिनेशन, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? एग्लूटिनेशन आप बोल सकते हो, या आप इसको बोल सकते हो क्लंपिंग। ओके, इसको आप क्लंपिंग बोल सकते हो। फिर ये क्या करेगा, ये एंटीबॉडी जो है इस आरबीसी को डिस्ट्रॉय करेगा, ठीक है, डिस्ट्रॉय करेगा। That means haemoglobin का, हेमोग्लोबिन का डिस्ट्रक्शन होगा, हेमोग्लोबिन का डिस्ट्रक्शन होगा तो हेमोग्लोबिन के डिस्ट्रक्शन से बिलिरुबिन बनेगा। Now bilirubin जो होता है येलो कलर का होगा, बॉडी पूरा येलो कलर का हो जाएगा। That means baby को क्या हो जाएगा, बेबी को हो जाएगा जॉन्डिस। Now अब देखो आरबीसी का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, that means haemoglobin की डिफिशियंसी हो जाएगी। That condition is called as anaemia, that condition is called as anaemia. That means baby को क्या होगा, बेबी को क्या होगा? एनीमिया होगा, जॉन्डिस होगा। ये इतना सीवियर हो सकता है कि बच्चे का डेथ भी हो सकता है, बच्चे का डेथ भी हो सकता है। यस, ये इतना सीवियर हो सकता है कि बच्चे का डेथ भी हो सकता है। सो प्लीज फटाफट नोट डाउन कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ओके, थोड़ा सा छोटा कर देते हैं। शुरू से नोट डाउन करना, कहां से नोट डाउन करना है बोलो? किसी ने नोट डाउन नहीं करा है तो बोलो कहां से नोट डाउन करना है, नोट डाउन करो फटाफट। एग्लूटिनेशन क्या है? Antigen antibody reaction. Antigen antibody reaction को हम लोग एग्लूटिनेशन बोलते हैं। सो, दो मिनट दे रहा हूं, फटाफट रिवाइज करो। सॉरी, जी, जी, जिन्होंने, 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 जिन्होंने नोट डाउन कर लिया है वो रिवाइज कर लें, जिन्होंने नोट डाउन नहीं किया है वो नोट डाउन कर लें, क्योंकि इसके बाद इसके ऊपर हम क्वेश्चंस लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर हम क्वेश्चन लेंगे। स्टार्टिंग से बाबा, स्टार्टिंग से है भवानी कुमारी, स्टार्टिंग से ही है। How to prevent it Anshu बता रहा हूं, प्लीज इतना नोट डाउन कर लो। सर पहले बच्चे के बॉडी में आर एच प्लस था तो बी डिस्ट्रॉय क्यों नहीं हुआ? क्या डिस्ट्रॉय क्यों नहीं हुआ? रिपीट, कहां से रिपीट करूं? नोट डाउन करो। हो गया यहां तक? थोड़ा हाथ फास्ट चलाओ। चलो नोटेड, ये वाला भी नोट हो गया। एग्लूटेशन के बगल में और वो क्या था? एग्लूटिनेशन। एग्लूटिनेशन ये सिम्टम्स है बच्चे में। सिम्टम्स क्या होगा ये बच्चे में, बेबी में क्या क्या होगा? अनीमिया होगा क्योंकि आरबीसी कम हो जा रहा है, हेमोग्लोबिन के डिस्ट्रक्शन से बिलिरुबिन बढ़ रहा है, बच्चे में जॉन्डिस हो जाएगा। ओके ना, अब इसको प्रिवेंट कैसे करना है, ठीक है, Now prevent कैसे करना है? देखो प्रॉब्लम हुआ कहाँ था, प्रॉब्लम हुआ कहाँ था? अगर टेररिस्ट बॉडी के अंदर आता ही नहीं मदर के अंदर तो प्रॉब्लम होता ही नहीं। That means ये वाला जो आरबीसी आ रहा था, ये वाला आरबीसी जो आ रहा था, इसको हम लोग पहले ही डिस्ट्रॉय कर देते। That means intelligence system आने के बाद, ठीक है, that means information हमारे इंटेलिजेंस सिस्टम में आती उससे पहले ही इसको हम लॉकडाउन कर देते तो इतना बड़ा झमेला होता ही नहीं। यस, बॉर्डर पे ही टेररिस्ट को मार दिए होते, अंदर आता ही नहीं तो पूरी जानकारी मिलती ही नहीं ना, कहाँ का है, कैसे आया, कितना उसका स्ट्रेंथ है। वो तो जब आपके कंट्री के अंदर आता तब पता चलता है ना। अगर बॉडी बॉर्डर में ढुकने से ही इसको मार दो तो क्या होगा, नॉकडाउन कर दो तो कुछ पता ही नहीं चलेगा। तो वही यहाँ पे करना है, इस आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर देना है, ठीक है। तो ये आरबीसी कैसे डिस्ट्रॉय होगा? अब यहाँ पे आएँगे डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब क्या करेंगे, इसको पहले इनको पता चल जाएगा भैया ऐसा ऐसा कहानी है, हस्बैंड जो है आर एच पॉजिटिव था, मदर जो है आर एच निगेटिव है, ऐसा ऐसा प्रॉब्लम होने वाला है। तो ये ऑलरेडी एक इंजेक्शन तैयार करके रखेंगे, इसके अंदर होगा एंटीबॉडी अगेंस्ट आर एच, ठीक है, एंटीबॉडी अगेंस्ट आर एच, ठीक है। ये एंटीबॉडी अगेंस्ट आर एच जो है, ये जैसे ही फर्स्ट प्रेगनेंसी होगी इस मदर को लगा देंगे। जब ये मदर को लगा देंगे that means ये वाला जो इसके अंदर इंजेक्शन था, इसको हम एंटीबॉडी को इस तरह से बना देते हैं। ये जो इंजेक्शन था ये इस तरह से था, ठीक है। That means जब ये वाला इंजेक्शन डॉक्टर साहब लगाएँगे इसको फीमेल को, that means ये वाला एंटीबॉडी इस आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर देगा बच्चे के। समझ में आ रहा है? यहाँ पे इसको ये पहले डिस्ट्रॉय कर देगा। That means information mother के पास जा ही नहीं पाएगा। जैसे ही प्लासेंटा से इंटर किया, फॉरेन वाला आरबीसी रेडीमेड क्या था, बाहर से हमने दे दिया। ये मदर के अंदर का एंटीबॉडी काम नहीं कर रहा है, ये जो है मदर के अंदर का एंटीबॉडी नहीं है, बाहर का एंटीबॉडी है, डॉक्टर साहब ने दिया है इसको अलग से, ठीक है। तो ये पहले डिस्ट्रॉय कर दिया तो मदर के अंदर एंटीबॉडी का फॉर्मेशन हुआ ही नहीं। और ये जो डॉक्टर साहब ने एंटीबॉडी दी थी, इसकी खास बात है कुछ दिन में डिस्ट्रॉय हो जाएगा, सेकंड प्रेगनेंसी तक लास्ट नहीं करेगा। समझ में आ गया? एंटी आर एच एंटीबॉडी हम लोग देंगे, इसको हम लोग डिस्ट्रॉय कर देंगे, ठीक है। अच्छा, एक क्वेश्चन और देखो यहाँ पे, यहाँ पे जो डिस्ट्रक्शन करवा रहा है बच्चे का, बच्चे का जो डिस्ट्रक्शन करवा रहा है वो कौन सा एंटीबॉडी करवा रहा है, मदर का या बच्चे का? बच्चे का खुद का डिस्ट्रक्शन करवा रहा है क्या एंटीबॉडी? जी नहीं, मदर का एंटीबॉडी आके बच्चे के आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर रहा है। एंड इसको हम लोग बोलते हैं इरिथ्रो Erythroblastosis fetalis, erythroblastosis fetalis, yes, इसको हम लोग बोलते हैं इरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटलिस। ओके, चलो सबको क्लियर है तो हम लोग क्वेश्चंस लेते हैं, अभी देखते हैं किसको कितना क्लियर है। ओके आ जाओ। अच्छा ये डायग्राम देख लो, ये डायग्राम आपके बुक में है, ठीक है। तो ये कौन है भैया? हस्बैंड है। आपके नोट्स में मैंने ये डायग्राम दे रखा है, आर एच पॉजिटिव। ये देखो पहला प्रेगनेंसी हुआ, that means ये क्या है? Foetus, foetus R H positive है, तो कुछ RBC at the time of delivery चला गया मदर के अंदर। Now mother के बॉडी के अंदर क्या हो गया? एंटीबॉडी का प्रोडक्शन। अब जब दूसरा बच्चा प्रोड्यूस हुआ और आर एच पॉजिटिव होगा तो ये मदर का एंटीबॉडी क्या करेगा? बच्चे को जाके डिस्ट्रॉय कर देगा। That mean first pregnancy is safe and second pregnancy is dangerous. Yes, first pregnancy is safe and second pregnancy is dangerous. सबको क्लियर है? बोलो। ये आपके नोट से मैंने दिया है, ठीक है, ये मैंने आपको आपके नोट से दिया है, ये आपके नोट्स में है। सेकंड अंशु, सेकंड डिलीवरी में क्या जरूरत है, ठीक है। देखो पहले प्रेगनेंसी में, पहले प्रेगनेंसी में अगर डॉक्टर साहब यहाँ पे दे देते हैं, इसको मेडिसिन दे देते हैं, that means ये आरबीसी को डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। जब आरबीसी को पहले डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा तो ये एंटीबॉडीज जो है मदर्स में नहीं बनेगी, ठीक है। अगेन जब सेकंड प्रेगनेंसी होगी तो बच्चे को डॉक्टर साहब अगेन इंजेक्शन दे देंगे, तो ये आरबीसी जो इसके अंदर ढुकने वाला हो, अं-, अंदर आने वाला होगा, ये अगेन अंदर नहीं आएगा। Is it clear? Concept clear है सबको? सबको कंसेप्ट क्लियर है? ओके तो लो, अगर कंसेप्ट क्लियर है तो लो, I think सबको दिख रहा है। यस, क्वेश्चन सबको दिख रहा है कि और जूम करूं? चलो पहला का आंसर बता दो मुझे। चलो पहला बताओ। श्वेता, मदर is, क्या लिखा हुआ है? Yes, mother is R H positive. क्या मदर क्या होगा? R H negative and father R H positive. सबने सी दिया है, किसी ने ई भी दिया है, क्यों? सो मदर को होगा आर एच निगेटिव और हस्बैंड होगा आर एच पॉजिटिव। सी तो करेक्ट है, ई किसने दिया? बी भी किसी करेक्ट बोल रहा है। Mother R H positive, husband नहीं, कैसे पॉसिबल है?
अरे यार भैया ई कैसे बोल रहे हो यार, ये देखो तुम बोल रहे हो अगर ये आर एच पॉजिटिव है, अगर मदर आर एच पॉजिटिव है, यहाँ पे तुम बोल रहे हो कि मदर अगर आर एच पॉजिटिव है, अगर मदर के अंदर आर आरबीसी आ भी गया तो क्या प्रॉब्लम है, कोई फॉरेन सब्सटेंस थोड़ी आएगा। मदर के पास ऑलरेडी टेररिस्ट भरे हुए हैं, उसके पास कोई नया फॉरेन सब्सटेंस आ रहा है क्या? ई नहीं होगा भाई साहब। अश्वनी गौर समझने की कोशिश करो, ठीक है। अगर मंदर, अगर मदर आर एच निगेटिव होती, अगर इसके अंदर आर एच पॉजिटिव जाता तो सेंसिटाइजेशन होता, तो एंटीबॉडी बनता ना। जब मदर के अंदर ऑलरेडी आर एच पॉजिटिव भरे हुए हैं, ठीक है, आर एच पॉजिटिव भरे हुए हैं, तो क्या सेंसिटाइजेशन होगा? समझ रहे हो ना? अरे भैया पाकिस्तान के अंदर उसके खुद के टेररिस्ट भरे पड़े हैं और एक आध टेररिस्ट घुस जाएगा तो उसको क्या फर्क पड़ता है, क्या इंटेलिजेंस सिस्टम काम करेगा? नहीं होगा। थोड़ा सा दिमाग लगाओ यार, अगर नहीं समझ में आ रहा तो दोबारा बताऊँगा, ठीक है। चलो सेकंड नंबर बताओ। यस सेकंड नंबर। अब है, अब है मदर आर एच पॉजिटिव होने से नहीं होगा, मदर आर एच निगेटिव होना होगा और हस्बैंड को आर एच पॉजिटिव होना होगा, तभी पॉसिबल होगा। वीडियो फिर से एक बार देख लेना क्लास खत्म होने के बाद। चलो वेरी गुड, टू का ए होगा। तीन नंबर बताओ। Yes, erythroblastosis fetalis, very good, सही है। चलो तुम लोग तो तेज हो गए हो यार। चार नंबर, चार नंबर। अच्छा, वो डॉ-, डॉक्टर साहब जो इंजेक्शन लगाते थे ना, उसका नाम रोगैम है, ठीक है। डॉक्टर साहब जो इंजेक्शन लगाते थे उसका नाम रोगैम है।
भैया जो चार का ए बोल रहे हैं ना, वो बताओ, much less likely during the first pregnancy, इस ऑप्शन में क्या गड़बड़ है भैया? मैंने तो बोला ना पहला प्रेगनेंसी सेफ है, और डॉक्टर साहब तो मेडिकल ट्रीटमेंट कर ही दे रहे हैं, तो डर किस बात का है? और ये ऑप्शन तो आप खुद ही बोल रहे हो, तो ऑप्शन डी होगा ना। फटाफट पहला देख के लालच में आ गए ना, टिक कर दिए ना ये फटाफट जल्दी देने के आंसर में। फोर का ए लोग जो दे रहे हैं, क्यों दे रहे हो फोर का ए? अंशु एक बार टाइप करो, फोर का एक बार बार क्यों बोल रहे हो भैया? ये ऑप्शन भी देखो ना, पहला ऑप्शन मिल गया तुरंत आंसर टिक कर दिए, इसीलिए क्वेश्चन मैंने दिया था, मुझे पता था तुम लोग गलती करोगे। ये तुम्हारा श्योर शॉट जानबूझ के की हुई गलती है और पाँच नंबर आपके ले गए, चार नंबर तो करेक्ट होने पे जो मिलते हैं और एक नंबर निगेटिव का। सो, दिमाग की सारी बत्ती जला के क्वेश्चन सॉल्व किया करो। चलो।